दोस्तों यह हीरो HF Belux का Selfish Start Model जो की नए कलर और नए ग्राफिक्स के साथ आप स्क्रीन पर देख रहे हैं इसमें आपको नए क्या-क्या फीचर्स और अपडेट देखने को मिलते हैं mileage के आए on road कीमत कितनी है अगर आप इसको दिवाली festival तक लेते हैं तो इस पर आपको कितना cash का discount मिलने वाला है यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके front look की तो इसके visor के उपर आपको hero का 3D में logo मिल जाता है और visor क के दौना साइड में आपको blue और silver color के यहाँ पर आपको newly designed graphics मिल जाते हैं halogen type के यहाँ पर आपको non-flexible indicator मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको 35 watt के bulk के साथ halogen headlight मिल जाती है और इसकी mudguard के दौना साइड में आपको IBS का logo मिलता है जैसा कि इसमें आपको integrated breaking system मिल जाता है 278 का यहाँ पर आपको tube वाला tire मिल जाता है त्यूलेस tire नहीं मिलते हैं और यहाँ पर आपको telescopic hydraulic shock absorber type के suspension मिलते हैं बात करें इसकी meter console की तो यहाँ पर आपको analog meter console मिलता है side stand indication light और turn signal indication fuel का meter gear की neutral engine malfunction man headlight indication मिलती है और इसकी जो side mirror है वो आपको वही फुराने लुक में मिलते ह यहाँ पर आपको low beam high beam switch indicator और horn का switch मिलता है दूसी side में चलें तो यहाँ पर आपको only self का switch मिलता है जैसा कि यह non i3s model है दोस्तों इसके सबसे बड़े बदल आपकी बात करें तो इस bike के जो graphics हैं वो completely change कर दिये हैं अब इस bike में आपको black color के उपर blue और silver color की theme के साथ यहाँ प और 9.6 liter की fuel tank की capacity मिलती है power start और program fi की waging मिल जाती है और यहाँ पर भी आपको hf deluxe का graphics मिल जाता है sticker की रूप में engine की नीचे की side में चलें तो यहाँ पर आपको एक brake pad दिया है जो कि आपको metal body के साथ मिलता है यहाँ पर आपको catalytic converter hero की waging के के start का lever 165 mm की यहाँ पर आपको ground clearance मिलती है engine की head की उपर यहाँ पर आपको oxygen sensor और spark plug दिया गया है और यहाँ पर आपको एक crash guard मिल जाता है engine और power की बात करें तो इसमें आपको 97.2 cc का air cooled four stock bs6 engine मिलता है इसकी maximum power है 7.9 ps की 8000 rpm और और इसका maximum torque है 8.05 mm का 6000 rpm और इसका जो exhaust है यहाँ पर इसकी जो आपको एक metal की chrome की blade भी मिलती है इसकी seat quality की बात करें तो यहाँ पर आपको seat quality वही मिलती है जिसमें आपको कोई भी changes नहीं मिलता है और इसकी rear में आपको two step adjustable hydraulic shock absorber type की suspension मिल जाते हैं जिसको आप two times के लिए adjust कर सकते हैं rear में भी आपको 275 अठारे का two while atire मिलता है अठारेंच के silver color के alloy wheel मिलते हैं और seat call के नीचे की side में भी आपको graphics की strip मिल जाती है rear की side में आपको एक grab handle मिल जाता है silver finishing के साथ hero का यहाँ पर आपको sticker मिल जाता है और इसकी जो tail lamp है और जो indicator है वो आपको halogen के साथ मिलते हैं halogen bulb के साथ इसके दूसरी side में चलें तो यहाँ भी आपको same sticker और graphics देखने क मिल जाते हैं जो की काफी अच्छा look दे रहे हैं इस bike को और यहाँ पर आपको एक sardi guard मिल जाता है और इसके चैंसेट cover की बात करें तो यहाँ पर आपको fiber body के साथ इसका जो चैंसेट cover मिलता है और यहाँ पर आपको adjustable footrest और side stand के उपर आपको एक sensor मिल जाता है side stand की warning का car gear का manual setup दिया गया है और यहाँ पर आपको fiber में body मिलती है और hero की bedging मिल जाती engine के head के दूसी side में आपको एक sensor मिलता है जैसा कि इस bike में आपको program defy की bedging मिलती है तो इसमें आपको fuel injection system दिया गया है अब mileage की बात करें तो इस bike में आपको 65-75 kmpl का आसानी से mileage मिल जाता है अगर आप इस bike को highway पर चलाते हैं 40-50 की speed में on single सवारी में तो बात करें hero hf deluxe के selfish start variant की on road कीमत के बारे में और इसके discount के बारे में तो hero hf deluxe के selfish start variant की on road कीमत है चो 74,600 पे अब discount की बात करें तो दोस्तो hero hf deluxe के selfish start variant पर आपको 2100 पे का cash का discount नहीं है अगर आप hero hf अंडेट या hero hf deluxe का kickstart variant लेते हैं तो उस पर आपको 2100 पे का instant cash का discount मिल जाएगा तो मैं आपको hero hf deluxe के और variant की बारे में बता देता हूँ तो दोस्तो hero hf अंडेट की on road कीमत है 16,600 पे और hero hf deluxe के kickstart variant की on road कीमत है 64,800 पे और hero hf deluxe जो की all black clear के साथ आती है इसकी on road कीमत है 74,700 पे और hero hf deluxe self start allowable के साथ जो की idrius model में आती है इसकी on road कीमत है 75,600 पे तो ये on road price और offer की जानकारी मैंने आपको बताई है friends auto mobile स्राय मत्रा की शुरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के description box में मिल जाएगी other street वाले बिल्कुल भी tension ना लें आप अपनी city का नाम comment कर देना मैं आपको आपकी city का on road price reply करके बता दूँगा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को जाएदा like करें comment करें share करें और देव MTR चैनल को subscribe करें thank you दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में